हलो फ्रेंड्स वेलकम टू नोलेज हब प्याज का उप्योग विबिन रोगों के इलाज में किस प्रकार करें प्याज सम्रण सक्ति वर्दक है प्याज और अद्रक का रस और गी प्रते की एक एक चम्मच लेकर इन्हें मिला ले फिर नित्य दो बार कुछ सब्ता इसे पिएं इससे सम्रण सक्ति बढ़ेगी दाथ निकलना प्याज के सेवन से केल्शियम की पूर्टी हो जाती है दाथ निकलते समय कोई भी रोग हो आदा आदा चम्मच प्याज का रस और सहद मिला कर नित्य एक बार पिलाने से काफी लाब होता है पेसाब बंद हो जाए या बार बार आए तो पचास ग्राम प्याज के टुकडे एक किलो पानी में उबाले इसे चान कर स्वादा नुसाद सहद मिला कर तीन बार पियें इससे काफी लाब होगा प्याज सुंदर्य वर्दक नित्य प्याज खाने से रुकी सुखी तवचा कोमल और चिकनी हो जाती है रक्त साफ होता है तवचा के सारे विकार नश्ट हो जाते हैं प्याज सुंदर्य बढ़ाता है खासी होने पर एक किलो पानी में आदा किलो प्याज के टुकडे चार सो ग्राम बुरा मिला कर अच्छी तरह उबाल कर ठंडा करके चान कर पचास ग्राम सहद मिला कर बोतल में भर लें फिर इसे नित्य दो दो चमच चार बार पिएं इससे खासी ठीक हो जाएंगी काले दाग या दब्बे होने पर सरीर में कहीं भी काले दब्बे हो दब्बे बढ़ते ही जा रहे हो तो नित्य प्याज का रस लगाते रहें कालापन स्मापत हो जाएगा कर दो